दोस्तों हम लोग पढ़ रहे थे नाभिकीय भौतिकी के कॉन्सेप्ट। हमने पढ़ लिया था मेसॉन, इलेक्ट्रॉन, पॉजिट्रॉन एटसेट्रा के बारे में। हमने देखा था कि जो सापेक्षतावाद सिद्धांत होता है दो तरह का, एक होता है जनरल, एक होता है स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। ठीक है, जो साइक्लोट्रॉन है वो क्या होता है, प्रोटॉन को हम लोग त्वरित क्यों करते हैं, इसकी स्पीड हम क्यों बढ़ाते हैं, सब बातें हमने देखी थी। जो द्रव्यमान है उसको हम लोग ऊर्जा में कैसे चेंज करते हैं वो भी आपको मैंने बताया था। फिर जो सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है वो कैसे होता है, नाभिकीय संलयन क्या होता है, नाभिकीय विखंडन क्या होता है, ये बातें हमने बताई थी आपको। फिर जो हमारा फ्रीक्वेंसी है उसके बढ़ने के कारण, फ्रीक्वेंसी बढ़ने के कारण जो एनर्जी है वो बढ़ती है, या फिर जो वेवलेंथ है जब वो घटता है तो एनर्जी बढ़ती है। क्यों? क्योंकि जो फ्रीक्वेंसी है it is directly proportional to energy. जो एनर्जी है it is directly proportional to frequency and energy is inversely proportional to its wavelength. ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं अपने अगली चीज़ों को। सोलर सेल में उपयोग किया जाता है क्या? सिलिकॉन। सिलिकॉन का इस्तेमाल होता है सोलर सेल में। जो प्रकाश वोल्टीय सेल होते हैं इनसे हम लोग बनाते हैं सोलर सेल। जो फोटोवोल्टीय सेल है उसमें संबंधित है किससे? सौर ऊर्जा से। आपको हमने बताया है पहले कि कैसे बनता है सौर ऊर्जा। अब आपको दिया गया है चार बातें, आपको पहचाना है कौन सा कथन सही है। पहला, नाभिकीय रिएक्टर में स्वपोषित श्रृंखला अभिक्रिया संभव है क्योंकि न्यूक्लियर रिएक्टर में self sustained chain reaction is possible because प्रत्येक विखंडन अभिक्रिया में अपेक्षाकृत अधिक न्यूट्रॉन निर्मुक्त होते हैं, न्यूट्रॉन विखंडन प्रक्रियाओं में तुरंत हिस्सा लेते हैं, द्रुत न्यूट्रॉन ग्रेफाइट द्वारा धीमे किए जाते हैं, विखंडन प्रक्रियाओं में निर्मुक्त हर न्यूट्रॉन आगे और विखंडन की शुरुआत करता है। देखो क्या होता है, यूरेनियम का जो एक एटम है वो टूट करके, देखो यूरेनियम है भारी, ध्यान सुनना, यूरेनियम भारी है, इसकी बाइंडिंग एनर्जी बाइंडिंग एनर्जी कम है उन तत्वों से जो बाद में बनते हैं। फॉर एग्जांपल यूरेनियम टूट करके दो अलग अलग नाभिकों में बनता है, यूरेनियम टूटता है और दो अलग अलग जो प्रोडक्ट है, जो अलग अलग एलिमेंट हैं वो बनते हैं। ये जो हमारे एलिमेंट हैं इनकी बाइंडिंग एनर्जी ज़्यादा होती है, इनकी बाइंडिंग एनर्जी ज़्यादा होती है, मतलब कि ये ज़्यादा स्टेबल होते हैं। यूरेनियम is less stable. ठीक है, अब सोचो यूरेनियम टूट करके दोस्तों क्या बन रहा है, बन रहा है दो अलग अलग, प्लस इसमें एनर्जी भी रिलीज होती है, बस में आती है। तो केवल इतना ही नहीं, यहाँ पर न्यूट्रॉन भी निकलते हैं। न्यूट्रॉन का चार्ज जीरो होता है, न्यूट्रॉन एक न्यूट्रल पार्टिकल है, चार्जलेस पार्टिकल है। देखो न्यूट्रॉन और neutrino N U T R I N O दोनों अलग अलग हैं, ठीक है ना। न्यूट्रॉन हमारा मिलता है किसमें? न्यूक्लियस में। जो न्यूट्रिनो है ये हमारा एलिमेंट्री पार्टिकल है, दोनों पर चार्ज जीरो होता है, ठीक है। न्यूट्रॉन पे एक अच्छा खासा मास होता है, न्यूट्रिनो ये नियरली मासलेस पार्टिकल है, नियरली मासलेस। ध्यान सुनना, इसका मास है मगर बहुत ही ज़्यादा कम है, बहुत ही कम है, ठीक। अगर कोई कहे कि कि न्यूट्रिनो is massless, वो बात गलत होगी, ठीक है ना। उसका मास है मगर बहुत ही कम है, ठीक है। चलो हाँ, तो हम लोग देख रहे थे यहाँ पे, तो देखो जो विखंडन होता है, मतलब ना, मतलब जो न्यूक्लियर फिजन होता है, इसमें ज़्यादा न्यूट्रॉन निकलता है। मतलब कि एक यूरेनियम का एटम है, यहाँ पर न्यूट्रॉन जाकर टकराया, इसको मिली एनर्जी, ये टूट करके दो अलग अलग एलिमेंट में बट गया। इसके दोस्तों अलावा इसमें कुछ और न्यूट्रॉन निकलते हैं जो दूसरे रिएक्शन में इस्तेमाल हो सकते हैं। मतलब कि एक न्यूट्रॉन ये हो गया, एक न्यूट्रॉन ये हो गया, तो ये तो इस्तेमाल होगा दूसरे रिएक्शन में और ये दूसरे रिएक्शन में इस्तेमाल हो जाएगा, ठीक। मेरा पहला सही है। न्यूट्रॉन विखंडन में तुरंत हिस्सा नहीं लेते हैं, इनको पहले स्लो किया जाता है, क्योंकि फास्ट न्यूट्रॉन के द्वारा हमारा नाभिकीय विखंडन नहीं हो सकता। इसको हम लोग स्लो करते हैं किससे? ग्रेफाइट से या फिर भारी जल deuterium oxide D two O से हम लोग स्लो करते हैं इसको। अलग अलग हमारे होते हैं मंदक, है ना, इसको हम लोग कहते हैं क्या? मंदक। तो सेकंड मेरा गलत है, थ्री मेरा सही है। द्रुत न्यूट्रॉन, फास्ट न्यूट्रॉन को धीमा किया जाता है। फोर देखिए, निर्मुक्त हर न्यूट्रॉन आगे और विखंडन की शुरुआत करता है। हर न्यूट्रॉन नहीं, जो न्यूट्रॉन स्लो किया गया है, जो न्यूट्रॉन उस रिएक्टर में है बस वही करता है, जो न्यूट्रॉन बाहर निकल गया वो नहीं करता। मेरा फोर गलत है, one and three only are correct. Nuclear reactor क्या है? ये एक आणविक भट्टी है, ठीक है ना, जहां पर जो न्यूक्लियर फिजन है वो होता है और उससे उष्मा निकलती है, पानी गर्म किया जाता है और जो बिजली है पैदा होती है। नाभिकीय संलयन रिएक्टरों के विषय में आपको दिए गए हैं तीन बातें। वे भारी नाभिकों के विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। नहीं जी, विखंडन नहीं होता, संलयन का मतलब होता है फ्यूजन, फ्यूज करते हैं। क्या करते हैं? कंबाइन करते हैं। हाइड्रोजन हाइड्रोजन कंबाइन किया तो क्या बना? आपका हीलियम बना, ठीक है। मेरा यहाँ पर पहला गलत हो गया। साधारणतः उनकी टोकमक डिजाइन होती है। टोकमक क्या होता है? टोकमक जो होता है वो एक डिवाइस होता है जहां पर जो हाइड्रोजन के जो नाभिक हैं वह वो वहाँ पर जैसे कि रखे जाते हैं। मतलब कि हाइड्रोजन के जो नाभिक है ना आपस में कंप्रेस किए जाते हैं बहुत ही हाई टेम्परेचर पे, ताकि ये दोनों आपस में भिड़ सकें, भिड़ कर आपस में कोलाइड कर सकें, कोलाइड करके ये आपस में संलय हो सकें, संलयन हो सके इनका। मेरा सेकंड सही है। वे बहुत अधिक ताप पर काम करते हैं। हाँ, सोचो हाइड्रोजन का न्यूक्लियस क्या होता है? प्रोटॉन ही तो होता है, है ना। अब आपको पता है कि सेम चार्ज का जो पार्टिकल है वह वो आपस में क्या करता है? रिपेल करता है, आपस में दूसरे को दूर भेजता है, है ना। अगर कोई चार्ज उल्टा है क्या करेगा? दोनों आपस दोनों आपस में अट्रैक्ट करेंगे, करीब आएंगे। मगर दो अलग अलग पार्टिकल ना होकर के दोनों अगर सेम टाइप के चार्ज हैं क्या होगा? दोनों आपस में रिपेल करेंगे, ये रिपेल करेगा, ये अट्रैक्ट करेगा, ठीक। तो हाइड्रोजन हाइड्रोजन क्या करता है? ये आपस में रिपेल करते हैं, इनको नज़दीक लाने के लिए टेम्परेचर काफ़ी हाई रखा जाता है। मेरा थर्ड सही है। आगे देखो, नाभिकीय रिएक्टर और परमाणु बम में यह अंतर है। नाभिकीय रिएक्टर में जो रिएक्शन होता है वो क्या होता है? वो कंट्रोल्ड होता है, ठीक। जो एक्स्ट्रा न्यूट्रॉन है ना उसको हटा दिया जाता है। परमाणु बम में यह अनकंट्रोल्ड होता है, ठीक। वहां पर कोई मंदक वगैरह तो होता नहीं है, वहां पर कोई कंट्रोल तो होता नहीं है। नाभिकीय रिएक्टर में कंट्रोलर रॉड्स होती हैं जो न्यूट्रॉन को अब्जॉर्ब करती हैं। जैसे ही उन रॉड को नाभिकीय भट्टी में गिराया जाता है ना, ये रॉड उन सभी न्यूट्रॉन को अब्जॉर्ब कर लेती हैं और रिएक्शन रुक जाता है, ठीक है। आधुनिक आयु आयुर्वैज्ञानिक विज्ञान में नाभिकीय औषधियाँ नैदानिक और उपचार के प्रभाव में उपकरण के रूप में उभर रही हैं। ये वास्तव में क्या है? रेडियो आइसोटोप हैं, जैसे कि हमारा आयोडीन वगैरह, ठीक है ना। जो कैंसर दोस्तों कैंसर जब इसमें बीमारियां हैं ना, उनको ठीक करने के लिए रेडियो आइसोटोप इत्यादि का इस्तेमाल किया जाता है। भारत में प्रचुर मात्रा में क्या उपलब्ध है? थोरियम उपलब्ध है। दोस्तों इसी थोरियम को इस्तेमाल करने के लिए हम लोग थ्री स्टेज न्यूक्लियर रिएक्टर को प्रोग्राम करते हैं। हमारा जो न्यूक्लियर प्रोग्राम है ना भारत में, वो तीन स्टेज का है। मतलब कि हम लोग यूरेनियम इस्तेमाल करेंगे, पोलोनियम बनेगा, पोलोनियम और थोरियम वगैरह का इस्तेमाल करके क्या बनाएंगे हम लोग? ऊर्जा बनाएंगे। मतलब कि यूरेनियम हमें बाहर से इंपोर्ट ना करना पड़े, हमें हमारे थोरियम में ही काम चल जाए, इसीलिए हम बना रहे हैं क्या? थ्री स्टेज न्यूक्लियर रिएक्टर हमारे भारत में। एक रेडियोधर्मी तत्व जिसके भारतवर्ष में बड़े भंडार पाए जाते हैं वो क्या है? वो थोरियम है, ठीक।
प्रकृति में यूरेनियम की तुलना में थोरियम के कहीं अधिक भंडार हैं, क्या बात सही है? हाँ जी है। उत्पत्ति उत्खनन प्राप्ति खनिज से मिलने वाली प्रति इकाई द्रव्यमान ऊर्जा की तुलना की जाए तो थोरियम जो है वो यूरेनियम की तुलना में कहीं अधिक ऊर्जा उत्पन्न करता है, बिल्कुल सही है। थोरियम ज़्यादा एनर्जी निकालता है यूरेनियम की तुलना में, मेरा सेकंड सही है। थोरियम यूरेनियम की तुलना में कम नुकसानदेह अपशिष्ट उत्पादित करता है, जो होते हैं ना बाय प्रोडक्ट, वो लेस हार्मफुल होते हैं थोरियम थोरियम वाले केस में। प्लस हमारे भारत का भी है ये, हमारे यहाँ इसका खूब सब जैसे कि बड़ा भंडार है। कहाँ पर? जो केरला का जो कोस्ट है ना उधर, तीन मेरा सही है। और जो गया में है ना हमारे यहाँ, यहाँ भी आपको थोरियम मिलता है, बस उसका जैसे कि जो होती है ना मतलब उसका उत्खनन उससे करने की ज़रूरत है। मेरा वन टू थ्री सही है। I T E R जो international thermonuclear experiment reactor reactor है, इसका एक महत्वपूर्ण सदन है सदस्य है भारत। यदि यह प्रयोग सफल होता है तो भारत का तत्कालिक लाभ क्या होगा? ये सवाल आया था UPSC में, ठीक, दो हज़ार पंद्रह या दो हज़ार सोलह का सवाल है, ठीक ना। तो अगर I T E R का प्रयोग सफल हो जाता है तो हम लोग न्यूक्लियर फ्यूजन, न्यूक्लियर फ्यूजन मतलब कि हाइड्रोजन हाइड्रोजन वाला, इसका हम इस्तेमाल कर पाएंगे विद्युत बनाने के लिए, ठीक। कैडमियम, थोरियम, प्लूटोनियम, यूरेनियम तत्वों में से परमाणु ईंधन की श्रेणी में नहीं आता कैडमियम, ठीक है दोस्तों। इसका इस्तेमाल करते हैं हम लोग रिएक्टर में, मगर उसको फ्यूल के तौर पर नहीं, फ्यूल नहीं है ये। थोरियम, प्लूटोनियम, यूरेनियम ये सब फ्यूल हैं, प्लूटोनियम से बॉम्ब भी बनता है। मोनाजाइट, थोरियम, बेरिलियम और क्रोमियम में से अणुशक्ति से संबंधित खनिज कौन सा नहीं है? ये क्रोमियम है, इसका तार वगैरह बनता है। मोनाजाइट, थोरियम, बेरिलियम ये सब संबंधित है किससे? अणुशक्ति से, ठीक है। किसी का इस्तेमाल होता है फ्यूल के रूप में, किसी का इस्तेमाल होता है मॉडरेटर के रूप में, समझ रहे हो। यूरेनियम, थोरियम, रेडियम, हीलियम में से ईंधन नहीं है कौन सा? हीलियम। हीलियम प्रोडक्ट है, क्या है? प्रोडक्ट है, ये उत्पाद है। कब? जब हाइड्रोजन हाइड्रोजन मिल करके हीलियम बनता है तो, ठीक। बाकी यूरेनियम, थोरियम, रेडियम ये सब ईंधन हैं। अगला देखो, यूरेनियम, थोरियम, कैल्शियम, प्लूटोनियम में से नाभिकीय ईंधन कौन सा नहीं है? कैल्शियम नाभिकीय ईंधन नहीं है, बाकी तो है ही, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चन खूब पूछे जाते हैं। यहाँ पर सवाल देखिए, यूरेनियम, थोरियम, प्लूटोनियम और लेड, इनमें से कौन सा परमाणविक ईंधन नहीं है? तो लेड है, है ना, क्योंकि यूरेनियम, थोरियम, प्लूटोनियम तो है ही। आप देखो, जर्कोनियम, यूरेनियम, मॉलिब्डेनम, वेनेडियम, इनमें से न्यूक्लियर बम में कौन इस्तेमाल किया जाता है? यूरेनियम। आराम से सवाल है, है ना। परमाणु बम का सिद्धांत किस पर आधारित है? नाभिकीय विखंडन पर, ठीक है। परमाणु बम का सिद्धांत एटम एटम बॉम्ब क्या होता है? न्यूक्लियर फिजन, ठीक है, विखंडन। जो हाइड्रोजन बॉम्ब है इसमें क्या होता है? इसमें पहले विखंडन होता है, विखंडन की सहायता से संलयन किया जाता है, ठीक है। पहले न्यूक्लियर फिजन होगा, टेम्परेचर रेज करेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, तो इस टेम्परेचर हाई होने की वजह से हाइड्रोजन के जो परमाणु है वापस में फ्यूज करेंगे, जो नाभिकीय संलयन है वो होगा और न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन वहां पर काम करेगा, शुरू हो जाएगा। परमाणु बम का जो कार्यकारी सिद्धांत यूरेनियम का नाभिकीय विखंडन है, तो किसका हाइड्रोजन बम क्या है? हाइड्रोजन बम का नाभिकीय संलयन है, ठीक है ना। ड्यूटेरियम क्या होता है? ये आइसोटोप है हाइड्रोजन का, ठीक है, जो हम लोग देखते हैं ना डी टू ओ, इसको बोलते हैं ड्यूटेरियम ऑक्साइड। हाइड्रोजन किस पर आधारित है? हाइड्रोजन बम आधारित है अनियंत्रित नाभिकीय संलयन अभिक्रिया सिद्धांत पर। हाइड्रोजन बम किसका विकसित किया गया था? ये बनाया गया था एडवर्ड टेलर द्वारा, याद रहेगा। जो संवर्धित यूरेनियम है वो क्या होता है? अगर हम लोग कहते हैं कि यूरेनियम को हम लोग प्यूरिफाई कर रहे हैं, उसको संवर्धित कर रहे हैं, उसको इनरिच कर रहे हैं, इनरिच करने का मतलब होता है ना कि यूरेनियम को हम लोग और प्यूरिफाई कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? उसको और शुद्ध बना रहे हैं, ठीक। जो प्राकृतिक यूरेनियम है जिसमें रेडियोधर्मी you you two thirty five जो आइसोटोप है ना, इसका घटक बढ़ाया जाता है, मतलब कि इसको और प्यूरिफाई किया जाता है। यूरेनियम के रेडियोधर्मी विघटन का अंतिम उत्पाद क्या है? सीसा। जो यूरेनियम है ये अगर रेडियो एक्टिविटी के कारण विघटित होता है तो आखिर में क्या बनेगा? सीसा बनेगा। यूरेनियम से पहले दूसरे एलिमेंट बनेंगे, फिर कोई और एलिमेंट बनेगा, कोई और एलिमेंट बनेगा, अंतिम में जाकर के सीसा बनेगा, ठीक। चलिए, रेडियो एक्टिव पदार्थ की अर्ध आयु चार महीने है। अर्ध आयु क्या होता है? Half life, ठीक। मान लो कि मेरे पास चार किलो कोई रेडियो एक्टिव रेडियो एक्टिव पदार्थ है, ठीक है, और इसका हाफ लाइफ है दो साल, ठीक। तो दो साल के बाद मेरा जो पदार्थ है ना वो चार किलो नहीं बचेगा, वो केवल दो किलो बचेगा, ठीक है। कितने साल के बाद? दो साल के बाद। अब सोचो दो साल और बीत गया, दो साल और बीत गया, मेरे पास कितना किलो बचेगा? केवल एक किलो बचेगा, है ना। फिर दो साल के बाद क्या बचेगा मेरे पास? आधा किलो बचेगा।
ठीक, फिर क्या बचेगा मेरे पास, पाव भर बचेगा, जीरो पॉइंट टू फाइव, ढाई सौ ग्राम बचेगा। बस में आती है, इसको बोलते हैं क्या, हाफ लाइफ, ये उसको बोलते हैं रेडियो एक्टिव डिके। तो कह रहा है इस पदार्थ के तीन चौथाई क्षय होने में कितना समय लगेगा। देखो एक है, अभी पूरा एक है, क्या बन गया, आधा बन गया। ये जो आधा है क्या होगा, ये मेरा वन बाई क्वार्टर बनेगा, समझ रहे हो। तो तीन चौथाई क्षय कब होगा, जब मेरा केवल वन फोर्थ बचेगा, क्योंकि थ्री बाई फोर तो छः हो चुका है, है ना। तो चार महीना यहां लगा, चार महीना यहां लगा, कितना महीना हुआ, चार और चार आठ महीने में मेरा तीन चौथाई खत्म हो जाएगा। किसी विघटनाणविक तत्व की अर्ध आयु पांच वर्ष की है, बीस वर्ष बाद कितना अंश बचता है। सोचो पांच वर्ष का है तो पहला पांच वर्ष में क्या हो गया, आधा हो गया, फिर पांच वर्ष बीता वन बाई फोर हो गया, है ना, फिर पांच वर्ष बीता वन बाई एट हो गया, ठीक है ना। पांच साल पांच साल पांच साल, वन बाई सिक्सटीन कब हो जाएगा, जब पांच साल और बीत जाएगा, बस में आती है। तो पाँच दस पंद्रह बीस, बीस साल बीतने के बाद मुझे कितना मिलेगा, केवल वन बाई सिक्सटीन मिलेगा। बस में आती है ना। देखो हर बार आधा हो जा रहा है, है ना, वन बाई टू का आधा one by four, one by four का आधा one by eight, one by eight का आधा वन बाई सिक्सटीन, क्या मिला, वन बाई सिक्सटीन भाग ही केवल बचेगा। ऐसे क्वेश्चन दोस्तों खूब पूछे जाते हैं, ठीक है ना। एक रेडियोधर्मी पदार्थ की अर्ध आयु दस दिन है, इसका अभिप्राय यह है कि पदार्थ का जो थ्री फोर्थ भाग है ना वो खत्म हो जाएगा बीस दिनों में। जब दस दिन बीता तो मेरा पदार्थ आधा हो गया, जब दस दिन और बीता तो मेरा पदार्थ वन बाई फोर हो गया, मतलब कि थ्री बाई फोर लूज हो गया, है ना। तो बीस दिन बीतने के बाद क्या होगा, मेरा थ्री बाई फोर भाग विघटित हो जाएगा, केवल वन बाई फोर भाग ही बचेगा। एस्टेटाइन, फ्रांसियम, ट्रीटियम और जर्कोनियम में से जो रेडियो एक्टिव तत्व है वो कौन सा नहीं है, जर्कोनियम नहीं है, बाकी तीनों जो है ना वो रेडियो एक्टिव हैं। रेडियो एक्टिव है मतलब कि इनका क्षय होता रहता है। यू दो सौ तैंतीस, दो सौ चौंतीस, दो सौ पैंतीस और दो सौ उनचालीस में वह समस्थानिक जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र में उत्पाद के लिए इस्तेमाल किया जाता है यूरेनियम दो सौ पैंतीस, दो सौ पैंतीस। आप समझो यहाँ पे दो सौ पैंतीस का ही तो इस्तेमाल करते हैं हम लोग फ्यूल के रूप में, इसी का कंसंट्रेशन बढ़ाते हैं ना। जब कहते हैं कि हम लोग प्यूरिफाई कर रहे हैं, इनरिच कर रहे हैं, मतलब कि हम यूरेनियम दो सौ पैंतीस का जो कंसंट्रेशन है वो बढ़ा रहे हैं। मैं कहता हूं कि मैं दूध को प्यूरिफाई कर रहा हूं, मतलब क्या कर रहा हूं, मैं दूध में से जो पानी था ना, पानी को कम कर रहा हूं और दूध को बढ़ा रहा हूं, समझ रहे हो। तो अगर मैं कहता हूं कि मैं यूरेनियम को प्यूरिफाई कर रहा हूं, इनरिच कर रहा हूं, मतलब मैं क्या कर रहा हूं, मैं दो सौ पैंतीस का जो कंटेंट है, जो दूध का कंटेंट है, दूध का जो मात्रा है वो मैं बढ़ा रहा हूं, ठीक है ना। जो अशुद्धि है, जो पानी है, उसको मैं कम कर रहा हूं, ठीक। तो सर ये बातें, अब हम हमें कुछ क्वेश्चंस और देखने हैं, वो देखेंगे हम लोग अपने अगले वीडियो में। चलिए मिलते हैं वहाँ पे।